आज का टॉपिक कस्टमर्स के बारे में कस्टमर्स वो लोग हैं जिनको हम अपनी सर्विसिस या प्रॉडक्स बेचते हैं हमारे केस में जो हमने कंपनी बनाई भी है वो ये दोनों काम करती है जो सर्विसिस हम लोग बेचते हैं वो है कंस्ट्रक्शन सर्विसिस जिसमें हम कंस्ट्रक्शन करके देते हैं rental services जिसमें हम अपना equipment rent पे ये कराये पे देते हैं और third है building material जिसमें हम cement, सरिया और related चीजें अपने customers को बेचते हैं जिसको भी हम अपनी services या goods बेचेंगे वो हमारा customer है और हम उसका तमाम record अपने पास रखेंगे क्योंके quick books में जब हमने इसको setup किया था आपको याद होगा कि हमने ये तमाम काम करने से पहले बताया था कि हम estimates भी बनाया करेंगे हम अपने customer को estimate या proposal या quotation दिया करते हैं जिसके basis पे acceptance के बाद हम काम अपना शुरू करते हैं तो customer सिर्फ वो नहीं होता जिसे हम अपनी services बेचें बाद दवा किस्टमर वो भी होते हैं जिनको हम अपनी services के लिए quotation, bid या proposal जमा कराएं और जुरूरी नहीं कि वो काम हमें मिल जाए तो तमाम वो लोग, वो अधारे, वो firms, वो company जिसको हम अपनी services और products offer करते हैं are considered as our customers, इन customers को हम हर तरीख से track करना चाहेंगे, कि हमने इनके कोई पिछले जाब किये हैं, क्या हम इनका कोई जाब कर रहे हैं, क्या एक वक में हम एक से जादा जाब कर रहे हैं, जाब की नौयत क्या है, जाब किस position पे, कहां खड़ा है, कितना time हो चुका है, कितना time बाकी ह तमान चीजें जो हमारे customer से related है, हमारे पास quick books में उसका record आता रहेगा, हमारी recording के साथ साथ, let's go over and see how we create a new customer and add him to our customer list, जैसे कि आप जानते हैं, कि quick books में हर चीज़ करने के एक से जादा तरीखी होते हैं, जैसे आप quick books की home page पे आएंगे, तो आपको ये तीन जगा से customer के पास, ये customer center जाने का तरीखा नज़र आएगा, सबसे पहले, आपके home page पे customers लिखा हुआ है, आपके menu bar पे customers लिखा हुआ है, और top पे भी customers लिखा हुआ है, you can go to your customer center from clicking on any of these three places, let's go to the customer section, customer section looks like this, इस वख हमारे पास कोई customer मौझूद नहीं है, और ना list में नज़र आ रहा है, और ना ही उसकी information यहां नज़र आ रही है, जब भी हमने एक नया customer add करना है, what we have to do is, just look for something which says add a new customer or a job, so as you can see right on top, there is a button which says new customer and job, all you have to do is click on it and you can see a new customer, there are other options as well, but we are going to start off with adding a new customer to the list. जैसे ही आप ये बटन दबाएंगे, आपके सामने एक स्क्रीन खुलेगी जिसमें आप उस customer की जितनी information चाहें डाल सकते हैं, सबसे पहली चीज़, customer का नाम. अगला जो आपको फील्ड नजर आ रही है, वो कहरी ओपनिंग बैलन्स, हो सकता है कि आपका पास पहले से कोई accounting system चल रहा हो, या उसका record मौझूद हो, जिसमें उसका कोई ना कोई बैलन्स चल रहा हो. If that is the case, what you can do is, you can add that opening balance to Javed Construction's account, लेकिन अगर वो ओपनिंग बैलन्स नहीं है, और आप ये नया बिजनस शुरू कर्रहा है, नया एक कस्टमर आट कर्रहा है, तो वो ओपनिंग बैलन्स 0 होगा. Now, the company name, and this is the name of the main contact person. And his job title is, he is the CEO of the company. We can enter the phone numbers, the email, and all other informations that we need to. But this part is basically your address info, जैसे का आपको नजर आ रहा है, इस वक्ख, address info का tap clicked है, और ये तमाम information, हम address info के अंदर लिख लेहा है. नीचे आपको दिया गया है address detail, जब भी आप कोई bill बनाएंगे, तो आपने वो bill किस के नाम, किस address पर अरसाल करना है, वो हमने यहां लिखना है. यहां आप लेख सकते हैं कि लिखावा है ship 2, ship 2 है कि अगर आपका कोई और destination है, जहां ये आपकी mail जानी है, और अगर वो ही destination है, जो के और वो ही address है, जो आपने पहले enter किया है, all you have to do is copy the address into ship 2, we now have the same address on both side, so what we have right now is address info of our first customer. The second part is the payment setting, now this is very important, if you have the account number of your customer, you can write it down. The second part is the payment terms, payment terms आप अपनी भी add कर सकते हैं, कहां add होगी, याद रहे के तमाम इस तरह की list हैं हमेशा एक जगा मौजूद होगी और वो है under the heading list, but we will come to that later, इधर आपके पास ये 5 ये 6 option नजर आ रहे हैं, due on receipt, this means कि जैसी आप वहां माल इरिसाल करेंगे, फॉरन ही आपके पैसे मिल जाने चाहिए, net 15 का मतलब है 15 दिन के बाद, net 30 का मतलब है 30 दिन के बाद, और net 60 का मतलब है 60 दिन के बाद, you expect to be paid, इस में दो और options भी हैं, 1% 10, net 30, 2% 10, net 30, इन का क्या मतलब है, ये भी हम आपको बताता चलूँ, इसका मतलब ये है कि अगर आप 10 दिन के अंदर payment कर रहे हैं, आप अपनी payment 1% less कर सकते हैं, आपको discount available है, और 2% 10, net 30 का मतलब है, कि अगर आप 10 दिन के अंदर payment कर रहे हैं, तो आपको 2% का discount available है, if you pay within 10 days, maximum days available to you is 30, after 10 days, you have to pay full amount, in our case, क्योंकि हमारे construction business है, we say that our payment terms are net 15, you have to let your customer know, कि हमारी payment terms क्या है, और ये terms हमेशा business शुरू होते के साथ ही finalize कर ली जाती है, preferred payment method, इसमें आप नया add भी कर सकते हैं, और जो मौझूद है, उसमें से एक check भी कर सकते हैं, once again, ये तमाम drop down list है, available होनी चाहिए, list के अंदर, credit limit, credit limit वो है, कि जिस से जादा, अगर आपके पास receivable खड़ा हो जाए, किसी भी customer का, तो आपको भी information आ जाएगी, and you can take action over it, for example, अगर मैं credit limit, 2,00,000 रुपे रखता हूँ, इसका मतलब ये है, कि जब, और जैसे ही, मेरी invoicing, 2,00,000 की limit को touch करेगी, मुझे अगली invoice पे एक warning आईगी, कि अब आप limit क्रॉस करने वाले, do you want to proceed, अगर आपका उस authority है, you can proceed, लेकिन आपने उसकी एक limit बताईवी है, कि इस limit से उपर हमने इसको मजीद काम या माल नहीं देना है, और ये limit, once again, as we know, कि जब हम किसी के साथ कोई business terms establish कर रहे हों, उसी वक्त हम ये limits और terms and conditions finalize कर चुके होते हैं, और जैसी आपने यह information ये दाल दी है, याद रहे, quick books आपको याद दिलाता रहेगा, बाखी चीजें, we'll see later on, क्योंकि ये बड़ी protective type की information है, जो के credit card की information है, और बहुत सारे लोग इसको खुफिया रखना चाहेंगे, sale tax, हमाई पास बहुत सारे ऐसे अजारे होते हैं, जो के non-taxable या NGOs होते हैं, तो उन के लिए ये provision है, कि whenever you sell to them, you don't need to charge tax, but they have to provide you with a certificate stating that they are exempt from taxes, if they are not, they are liable to pay taxes, taxes की भी एक लंबी list है, provincial taxes, federal taxes, income taxes, और ये list, जो भी इसके साथ applicable होगी, हम यहाँ उसके साथ attach करते चले जाएंगे, additional information is the customer type, once again this is a list, list and it can be amended from our list menu, but for present there are four options that we have available, we can add a new whenever we want to, customer type, हम कहते हैं, contractor, and this is what our customer is going to be, job information, ये वो काम है, जो हम इस customer के साथ कर रहे हैं, job के हम description दे सकते हैं, job का type दे सकते हैं, लेकिन we can add it later as well, क्योंकि आप जानते हैं के हमारा काम construction है, तो यहाँ बहुत सारे option आपको नजर आ रहे होंगे, जिसमें निया, additional, remodel, यानि पुराने को हम ठीक कर रहे हैं, residential, ये तमाम type के jobs हैं, लेकिन as this list grows, we can simply add a new job type to it, we can do it later as well, for the moment, this is more than enough for establishing and adding a customer to our customer list, as you can see that the customer we just added, Mr. Javed of Javed Construction, he is a customer type contractor and net payment terms are net 15 and his billing address is Mal Road, Lahore. So, this is how we add a new customer to our customer list, we can add, edit and delete and merge contractors as we go along, again that will come later, until our next session, thank you so much.